मिल्कन का पुरा गांव में पशु चुराने आए चोरों ने ग्रामीणों पर की फायरिंग, 3 चोर दबोचे, जमकर हुई धुनाई। धौलपुर शहर के सदर थाना क्षेत्र की ग्राम पंचायत विश्नौदा के गांव मिल्कन का पुरा में बीती शुक्रवार शनिवार की रात को पशु चोरों ने अवैध देसी कट्टे से ग्रामीणों पर फायरिंग कर दी। हालांकि इस दौरान ग्रामीणों ने हिम्मत का परिचय देते हुए 3 पशु चोरों को धर दबोच लिया, उनकी जमकर धुनाई की। साथ ही ग्रामीणों ने चोरों के कब्जे से अवैध देसी कट्टे को छुड़ा लिया। जानकारी के मुताबिक मिल्कन का पुरा गांव में बीती रात 3 चोर पशुओं को चुराने के लिए एक ग्रामीण के पशु बाड़े में घुस गए। चोर जैसे ही भैंस को चुरा कर ले जाने लगे तो ग्रामीणों को भनक लग गई, जिस पर ग्रामीण जाग गए और चोरों का पीछा करने लगे। इस पर चोरों ने ग्रामीणों पर फायरिंग कर दी। फायरिंग से ग्रामीण भयभीत नहीं हुए और लगातार चोरों का पीछा करते रहे। जब चोरों के कारतूस खत्म हो गए तो ग्रामीणों ने भागकर जंगल में तीनों चोरों को दबोच लिया और उनसे एक अवैध देसी कट्टा बरामद किया गया। इसके बाद ग्रामीणों ने चोरों की जमकर धुनाई भी की। मामले की सूचना ग्रामीणों ने सदर थाना पुलिस धौलपुर को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने पशु चोर अजब सिंह पुत्र हाकिम गुर्जर, देवेंद्र पुत्र रोशन व लोकेंद्र पुत्र पप्पू निवासी डेरा बसई डांग बाड़ी को ग्रामीणों के कब्जे से मुक्त करा लिया। साथ ही पुलिस ने देसी तमंचा भी बरामद किया। पुलिस ने चोरों को गिरफ्तार कर पूछताछ शुरू कर दी है। पुलिस ने बताया कि पूछताछ के दौरान चोरों से अन्य चोरी के मामले भी खुल सकते हैं।
धौलपुर पुलिस ने मुरैना से बदमाशों के कब्जे से मुक्त कराई स्कॉर्पियो गाड़ी और चालक। धौलपुर शहर से शुक्रवार को कुछ बदमाश एक स्कॉर्पियो गाड़ी को उसके चालक से भाड़े की कहकर मुरैना मध्य प्रदेश की ओर ले गए और वहां जाकर गाड़ी को छीन लिया तथा चालक को बंधक बना लिया। इस मामले में धौलपुर पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए 24 घंटे में ही स्कॉर्पियो गाड़ी और चालक को सकुशल बदमाशों के कब्जे से मुक्त कराकर बड़ी सफलता हासिल की है। हालांकि इस दौरान बदमाश मौके से भागने में सफल रहे। एसपी केसर सिंह शेखावत ने बताया कि कल शुक्रवार देर शाम को महेंद्र सिंह पुत्र अजब सिंह गुर्जर निवासी दुर्गा कॉलोनी ओडेला रोड धौलपुर ने पुलिस को सूचना दी कि उसकी स्कॉर्पियो गाड़ी को चालक रामलखन पुत्र बहादुर सिंह त्यागी निवासी जाकी धौलपुर चलाता है, जिसे मुरैना मध्य प्रदेश के कुछ बदमाश बाबा देवपुरी से एक मरीज को ले जाने के बहाने गाड़ी को किराए पर करके मुरैना मध्य प्रदेश इलाके में ले गए, जहां गाड़ी को उन्होंने छीन लिया और ड्राइवर को बंधक बना लिया है तथा ड्राइवर का मोबाइल भी बंद आ रहा है। इस सूचना पर धौलपुर पुलिस तुरंत सक्रिय हो गई और मोबाइल लोकेशन की जानकारी जुटाई, जिसमें गाड़ी और चालक मुरैना जिले के सरायछोला थाना इलाके में होने की जानकारी सामने आई।
इस पर एसपी केसर सिंह शेखावत के निर्देश में पुलिस टीम मौके पर भेजी गई, जहां बदमाशों ने पुलिस टीम पर फायरिंग की, लेकिन पुलिस टीम ने अदम्य साहस का परिचय देते हुए जवाबी फायरिंग की और गाड़ी तथा ड्राइवर को बदमाशों के चंगुल से छुड़ा लिया। इस दौरान बदमाश मौके से भागने में सफल रहे। पुलिस टीम में निहालगंज थाने के उप निरीक्षक महेंद्र सिंह, एएसआई ठाकुरदास, कांस्टेबल देवेंद्र शर्मा आदि शामिल हैं।
कल दिनांक 9/7/2021 को रिंकू गुजर निवासी मरोली और उसका साथी आंसू गुजर जनकपुर और उसके 3, 4, 5 अन्य साथी और थे, वो कल यहाँ पर धौलपुर में आए थे गाड़ी वाले के पास में और उसको ये कहा था कि भाई माता जी के मंदिर पर जाना है जोरा। तो उन्होंने मना किया था कि हम तो गाड़ी लेके नहीं जाएंगे, लेकिन फिर भी इनकी आपस में कोई सहमति बनी, लेकिन उन्होंने ज़बरदस्ती करके उस गाड़ी को कल वो किराए पर करके ले गए थे। और शाम तक जब ड्राइवर के मोबाइल पर कोई संपर्क नहीं हुआ तो मालिक को चिंता हुई और मालिक ने उसकी तलाश भी की, रात को भी तलाश की, दिन में भी तलाश की और जब आज तक पता नहीं उनका मोबाइल जब स्विच ऑफ आया तो उनको आशंका हुई कि भाई इस तरह के हमारे आदमी की कोई दिक्कत है और वो संपर्क में नहीं आ रहा है बिल्कुल भी। तो उन्होंने उनके द्वारा एक FIR दर्ज कराई गई है महेंद्र सिंह गुर्जर के द्वारा और राम लखन त्यागी ड्राइवर है बोलेरो का। तो मुकदमा दर्ज करने के पश्चात उस ड्राइवर को हम लोगों ने तलाश किया और जनकपुर के जंगल में बदमाशों हमारी मुठभेड़ हो गई और वहाँ से उनके कब्जे से बोलेरो को और राम लखन को दस्तयाब कर लिया।
अपनी माटी में हुआ धौलपुर की बेटी पूजा कपिल मिश्रा का कई जगह भव्य स्वागत। भाजपा की राष्ट्रीय महिला उपाध्यक्ष हैं पूजा। आज शनिवार को धौलपुर जिले के दौरे पर आई धौलपुर की बेटी व भाजपा महिला मोर्चा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पूजा कपिल मिश्रा का जिले के भाजपाइयों ने कई जगह गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। साथ ही भाजपा कार्यालय पर प्रेस वार्ता कर प्रदेश के अशोक गहलोत सरकार पर तीखे प्रहार किए। मिश्रा ने गहलोत सरकार को पेट्रोल डीजल की कीमतें कम नहीं करने पर नाकाम बताया। धौलपुर निवासी भाजपा महिला मोर्चा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पूजा कपिल मिश्र की निजी दौरे पर शनिवार को धौलपुर आई। इस दौरान मिश्रा का धौलपुर विधायक शोभा रानी कुशवाहा, भाजपा के जिलाध्यक्ष श्रवण कुमार वर्मा समेत तमाम भाजपाइयों द्वारा विधायक कार्यालय पर गर्मजोशी से स्वागत किया गया। प्रेस वार्ता के दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश नेतृत्व ने उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दी है, जिसका कार्यकर्ताओं को साथ लेकर जिम्मेदारी के साथ निर्वहन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि धौलपुर उनकी जन्मभूमि है। स्कूली शिक्षा प्राप्त कर राजस्थान से ही राजनीति की शुरुआत की थी। साथ ही उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के संगठन पदाधिकारी एवं हर नेता का कर्तव्य बनता है कि भारत सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं को समाज तक पहुंचाया जाए। उन्होंने कहा कि महामारी के दौर में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जान की बाजी लगाकर आमजन की सेवा की थी। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी का मूल स्वभाव सेवा करना होता है। उन्होंने कहा कि महामारी के कारण आर्थिक मंदी पूरे विश्व में व्याप्त है, जिसका असर भारत देश में भी देखा जा रहा है। इस दौरान पूर्व विधायक सुखराम कोली, धौलपुर के भाजयुमो जिला अध्यक्ष भूपेंद्र घुरिया, जिला महामंत्री सत्येंद्र पाराशर, विनय कुमार, उपेंद्र कुशवाहा सहित अन्य भाजपा पदाधिकारी मौजूद रहे।
आज मेरी जन्मभूमि आने पर मुझे जो इतने आशीर्वाद मेरी धौलपुर के लोगों ने दिया है, मैं उससे बहुत भावविह्वल हूँ, आनंदित हूँ, अभिभूत हूँ। और ये इसमें प्यार निरंतर मुझे मिलता रहे। जिस तरह का स्वागत किया गया है आज, चाहे भाजपा परिवार हो, चाहे बल्कि समाज के कई सारे लोगों का हो, ये जो परिवार का, ये मेरी अपनी माटी का जो प्यार है, इसके लिए मैं कोटि कोटि आभार और धन्यवाद सबको देती हूँ। और ये निरंतरता बनी रहे, ये प्यार इसलिए मुझे नई ऊर्जा, नई शक्ति देता रहेगा। और माफी जी,
एक और सवाल है मेरा, जो जयपुर में भाजपा के कई कार्यक्रम हुए, वसुंधरा जी उसमें नहीं पहुंची हैं, इसमें क्या माने?
उनकी कोई व्यस्तता नहीं होगी और बड़े का वो देश के नेता हैं। आप अभी वो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, आप उस पर देखिए, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष में बहुत जिम्मेदारी कार्य होते हैं, तो निजी व्यवस्था उसे कभी कभी स्थिति होती है। आप इसको इस तरह बिल्कुल ना लें। मेरा आपसे आग्रह, आप लोकतंत्र का मजबूत चौथा स्तंभ है। और
भाजपा महिला की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का सेपऊ में किया भव्य स्वागत। भाजपा महिला मोर्चा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पूजा कपिल मिश्रा आज सेपऊ पहुंची। नियुक्त होने के बाद पहली बार जन्मभूमि आगमन पर उनका सेपऊ में भाजपाइयों के द्वारा भव्य स्वागत किया गया। पूजा कपिल मिश्रा इससे पूर्व भाजपा की राष्ट्रीय महिला मोर्चा की मीडिया प्रभारी रह चुकी हैं। उन्हें संगठन में राष्ट्रीय स्तर पर उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी दी गई है, जिसके बाद उनका पहली बार धौलपुर आगमन हुआ है। कैंथरी बॉर्डर से धौलपुर की सीमा में प्रवेश करते ही पूजा कपिल मिश्रा के काफिले का लोगों ने जमकर स्वागत किया। अपने स्वागत समारोह से अभिभूत पूजा कपिल मिश्रा ने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि धौलपुर उनकी जन्मभूमि है और जननी से बड़ी जन्मभूमि होती है। राष्ट्रीय नेतृत्व के आशीर्वाद के बाद माता पिता और जन्मभूमि का आशीर्वाद भी यहां तक पहुंचाने में साथ रहा। उन्होंने जब से राजनीति में कदम रखा है, लोगों का सहयोग और लोगों की सेवा को ही अपना ध्येय माना है। भाजपा पार्टी से उनका जुड़ाव है। धौलपुर सहित राजस्थान की एकमात्र बेटी है जिनको यह महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी गई है। ऐसे में भाजपा की पूरी टीम और संगठन के प्रति वह आभारी हैं। इस दौरान पूजा कपिल मिश्रा ने कोरोना काल में भाजपा द्वारा चलाए गए सेवा ही संगठन अभियान का भी उन्होंने जिक्र किया और लोगों को कोरोना से अभी भी सचेत रहने की सलाह दी। इस दौरान जिला मंत्री जितेंद्र तिवारी, रणवीर डंडोतिया, रिंकू शर्मा, सोहा, शैलेश कबीर, केजी तिवारी, मंडल अध्यक्ष रामविलास बघेल, महामंत्री बलवीर सिंह परमार, मंडल अध्यक्ष बसई नवाब विजेंद्र लोधा, हाकिम सिंह लोधा, देवेंद्र वर्मा, अशोक वर्मा, समाज सेवी ब्रजेश बघेल आदि मौजूद रहे।
मैं मेरी जन्मभूमि धौलपुर आई हूँ और बहुत बहुत भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व और राज्य के नेतृत्व को आभार प्रकट करते हुए आज मैं अपनी जन्मभूमि को कि जो उन्होंने मुझे जिम्मेदारी, जो विश्वास मेरे ऊपर जताया, तो कहते हैं ना कि सबसे बड़े आपकी जननी से भी बड़ी जन्मभूमि, तो अपने माता पिता का आशीर्वाद और अपनी जन्मभूमि का आशीर्वाद लेने आई हूँ। सबका प्यार इसमें हमारे सैपो मंडल के, बसेना मंडल के अध्यक्ष जी और हमारी पूरी भाजपा की पूरी टीम, सब साथी पुराने सब लोग खड़े हैं। और भारतीय जनता पार्टी आप देख रहे हो पूरे कोरोना काल में सेवा ही संगठन के तहत काम करती आ रही है। हम लोगों को संगठन सत्ता सबसे ज़्यादा बढ़ के सेवा करना, और पूरा विश्व जिस तरह थम गया, रुक गया, लेकिन निरंतर भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता लोगों के बीच जाके काम करता रहा, सेवा करता रहा। बहुत सारे लोग हमारे कालकल्पित हुए, लेकिन सेवा के मूल भाव को करता हुआ भारतीय जनता पार्टी जनता की सेवा में निरंतर लगी हुई है। और इसी तरह आज केवल और केवल इसमें प्यार और आशीर्वाद हेतु मेरा ये आज धौलपुर का प्रवास है।
सेपऊ में दो पक्षों में चले लाठी डंडे, एक दर्जन महिला पुरुष घायल। सेपऊ में शनिवार दोपहर के समय दो पक्षों के बीच दीवार के मलबे को लेकर आपस में विवाद छिड़ गया। विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों ओर से लाठी डंडों की बरसात हुई, जिसमें दो महिलाओं सहित करीब एक दर्जन लोग घायल हो गए। सभी घायलों को उपचार के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सेपऊ में भर्ती करवाया गया, जहां से चिकित्सकों ने सभी घायलों का प्राथमिक उपचार करते हुए एक पक्ष से पिता पुत्र तथा दूसरे बघेल पक्ष से एक व्यक्ति को गंभीर हालत होने पर जिला अस्पताल धौलपुर रेफर किया गया। जानकारी के मुताबिक पप्पू बघेल तथा मनोज जगरिया के बीच दीवार के मलबे को लेकर आपस में विवाद हुआ। बताया जा रहा है कि दोनों पक्षों के बीच यह विवाद वर्षों से चला आ रहा है। आज शनिवार को मामला तूल पकड़ गया और दोनों ओर से चले लाठी डंडे और धारदार हथियारों से किए गए वार के दौरान मनोज जगरिया सहित उसका भाई प्रदीप उर्फ टोनी जगरिया तथा मनोज की पत्नी पद्मा देवी, प्रदीप की पत्नी श्वेता देवी तथा उसका बेटा आर्यन अक्षय घायल हुए हैं। वहीं दूसरे पक्ष से शंकर उर्फ पप्पू बघेल सहित उसका भाई महेश सहित करीब आधा दर्जन लोगों को चोटें आई है।
क्या आप किस्तों पर लैपटॉप व मोबाइल फ़ोन खरीदना चाहते हैं? तो जल्दी आइए धौलपुर जिले के सबसे बड़े और सबसे विश्वसनीय इलेक्ट्रॉनिक शोरूम वैल्यू प्लस पर और खरीदिए मनपसंद HP के लैपटॉप और मोबाइल फ़ोन, वो भी आसान किस्तों पर। इसके अलावा हमारे यहाँ सभी ब्रांड के इलेक्ट्रॉनिक आइटम एक ही छत के नीचे आसान किस्तों में मिलते हैं, जिसमें AC, TV, Android TV, fridge, washing machine, cooler आदि। एक बार जरूर पधारें। वैल्यू प्लस शोरूम 132 केवी बिजली घर के सामने, Wadi road, Dholpur. Proprietor Atul Bansal, 9416462846। One touch car bike shampoo से अब अपने वाहनों की धुलाई कीजिए और निरंतर वाहन की चमक को बनाए रखिए, वो भी आपके बजट में। साथ ही हमारे अन्य उत्पाद one touch hand wash, floor cleaner, toilet cleaner, glass cleaner एवं धूप बत्ती भी उपलब्ध है।
आज ही घर पर प्राप्त करने के लिए हमारे कस्टमर केयर नंबर 8279271243 पर कॉल या व्हाट्सएप के जरिए प्रोडक्ट मंगवाएं। ऑर्डर के दूसरे दिन प्रोडक्ट आपके घर उपलब्ध हो जाएगा। डिस्ट्रीब्यूटरशिप और डीलरशिप के लिए भी संपर्क करें। पता: आगरा जगनेर मार्ग, नगला कमाल, खेरागढ़, आगरा।
जिला कलेक्टर ने किया राजकीय महाविद्यालय राजाखेड़ा का दौरा। धौलपुर जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल ने आज शनिवार को राजाखेड़ा के राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय का दौरा किया। कलेक्टर महाविद्यालय के नए भवन डोंगरपुर में पहली बार आए, जहां उन्होंने नए भवन की व्यवस्थाओं का जायजा लिया। जिला कलेक्टर ने संस्थापन कार्यों की जांच पड़ताल की, जिसमें महाविद्यालय में 535 विद्यार्थियों के प्रवेश पर संतोष जताया। साथ ही रिक्त चल रहे पदों को अतिशीघ्र भरने को लेकर प्राचार्य को आश्वासन दिया। वहीं कलेक्टर ने राजाखेड़ा नगरपालिका अध्यक्ष को निर्देशित करते हुए कहा कि महाविद्यालय के पास सुलभ शौचालय का निर्माण हो, जिसका लाभ प्रत्येक व्यक्ति ले सके। चेयरमैन जादौन ने कलेक्टर को बताया कि महाविद्यालय में विद्युत सप्लाई वर्तमान में ग्रामीण फीडर से चल रही है, जिसको शहर फीडर से जुड़वाए जाएं, जिससे महाविद्यालय में विद्यार्थियों को और स्टाफ को निर्बाध विद्युत आपूर्ति मिल सके, जिसको लेकर कलेक्टर ने कार्य को जल्द से जल्द करने के दिशा निर्देश दिए। वहीं महाविद्यालय तथा सड़क निर्माण कार्यों की गुणवत्ता की जांच की और सार्वजनिक निर्माण विभाग के अधिकारियों व संबंधित ठेकेदारों को दिशा निर्देश दिए। कलेक्टर ने खेल मैदान के प्रस्ताव को लेकर भी चर्चा की, जिसमें आश्वासन देते हुए कहा कि प्रस्ताव को जल्द ही मंजूरी मिल जाएगी। एसडी मंगल को निर्देशित करते हुए कहा कि राजाखेड़ा से डोंगरपुर मार्ग पर हो रहे अतिक्रमण को जल्द से जल्द हटवाने का कार्य किया जाए एवं गाड़ी लुहारों के खराब पड़े हेडपंप को जल्द से जल्द ठीक करवाया जाए। साथ ही कहा कि समस्त कार्यों की समीक्षा आगामी 7 दिन के बाद की जाएगी। इस दौरान राजाखेड़ा एसडीएम राजेश कुमार मंगल, नगरपालिका अध्यक्ष वीरेंद्र सिंह जादौन, तहसीलदार नाहर सिंह, कॉलेज प्राचार्य ब्रजेश कुमार आदि मौजूद रहे। पुलिस की मुखबिर के शक में रेत माफियाओं ने की फायरिंग, मारपीट में आधा दर्जन लोग घायल। धौलपुर जिले के कोलारी थाना क्षेत्र के जागीरपुरा कला गांव के पास शुक्रवार देर शाम को ट्रैक्टर सवार कुछ लोगों ने ग्रामीणों पर फायरिंग कर दी। ट्रैक्टर सवार लोग बजरी माफिया बताए जा रहे हैं। इस बीच कुछ लोगों के गोली के छर्रे लगने के अलावा हुई मारपीट के करीब आधा दर्जन लोग घायल हुए। सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस की ओर से घायलों को उपचार के लिए हॉस्पिटल पहुंचाया गया। जानकारी के मुताबिक जागीरपुरा कला गांव निवासी युवक मनोज पुत्र जगदीश लोधा खेरागढ़ से बाइक पर सवार होकर अपने गांव लौट रहा था। इसी दौरान जागीरपुरा कला और शाहपुर के बीच बाइक सवार युवक मनोज से ट्रैक्टर सवार रेत माफियाओं ने रोककर कहासुनी करते हुए मारपीट की, तभी बाइक सवार युवक मनोज ने अपने गांव में फोन करके घटना की जानकारी दी। इतने में ही मनोज के परिजन मौके पर आ पहुंचे और पीड़ित मनोज सहित अन्य लोगों ने बताया कि इस बीच दहशत फैलाने के लिए ट्रैक्टर सवार रेत माफियाओं ने फायरिंग करते हुए मारपीट की, जिससे शिव सिंह पुत्र जगदीश, उसका भाई मुकेश लोधा, सुंदर सिंह जंदेल, विनोद घायल हुए। बताया गया कि दो लोगों को गोली के छर्रे भी लगे हैं। घटना की सूचना पाकर थाना प्रभारी भंवर सिंह सहित पुलिस अधीक्षक सेपऊ विजय कुमार मौके पर पहुंचे और पीड़ित लोगों से घटना के बारे में जानकारी ली। वहीं घटना को लेकर आज शनिवार को सुंदर सिंह लोधा निवासी जागीरपुरा कला ने कोलारी पुलिस थाने 20-25 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। कोलारी थाना पुलिस ने मुकदमे में एक पक्ष के ऐदल सिंह, सुरेंद्र सिंह, दाऊजी, सूरज गुर्जर निवासी भदियाना को गिरफ्तार किया है। वहीं दूसरे पक्ष से सुंदर सिंह लोधा, विनोद व मनीष निवासी जागीरपुरा कला को गिरफ्तार किया है।
मेरा नाम मनोज है, मेरे पिताजी का नाम जगदीश है, गाँव जागीरपुरा कला है। मैं सायपुर से आ रहा था। सायपुर से आते समय भजाने के लोगों ने मेरी मोटरसाइकिल छुड़ाई थी और मोटरसाइकिल छुड़ा के मेरी मारपीट की थी। फिर उसके बाद में बंदूक कट्टा लेके गोली फायरिंग कर दी उन्होंने और 5 छह लग गई है। भैया है मेरे तीनों, विनोद, शिव सिंह, मनीष सिंह।
किस बात के ऊपर हुई?
यही उसके बाद चमड़े के ट्रैक्टर कह रहे थे, चमड़े के ट्रैक्टर को पकड़ा रहे हैं। मुझे क्या पता किसको पकड़ा था उनके ट्रैक्टर को। यही घटना हुई।
अब कहाँ पे घायल?
अब घायल हॉस्पिटल में
पुलिस को सूचना दे दी क्या?
पुलिस को सूचना दी थी, पुलिस 2 घंटे बाद आई है।
कब की घटना थी?
घटना अभी की थी और 6 बजे की।
आज सायकाल को श्योपुरा कस्बे में बधियाना गांव के कुछ लोगों ने कुछ लोगों पर आक्रमण कर दिया था, जिनके साथ उन्होंने मारापीटी की है, पत्थरबाजी की है, झगड़ा हुआ है, जिसमें कुछ श्योपुर गांव के कुछ लोग घायल हुए हैं। इनको मेडिकल एडमिट करा दिया गया है। मुकदमा अभी दर्ज किया जा रहा है। उसके अनुसार जैसे तहरीर आएगी उसके अनुसार करके आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।
सर बता रहे हैं छर्रे लगे सर, छर्रे लगे सर, छर्रे बता रहे हैं फायरिंग हुई है।
हैं? हाँ, कुछ लोगों ने हमें बताया कि फायरिंग हुई है और उन्होंने कहा कि इनके छर्रे लगे और इस संबंध में मेडिकल रिपोर्ट आएगी, उसके अनुसार आवश्यक कार्रवाई होगी।
बहुचर्चित अब्दुलपुर के रामेश्वर जाटव हत्याकांड में दो आरोपी और गिरफ्तार। धौलपुर जिले के कंचनपुर थाना पुलिस ने अब्दुलपुर गांव के बहुचर्चित रामेश्वर जाटव हत्याकांड मामले में आज शनिवार को दो और आरोपियों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। इस हत्याकांड में पुलिस अभी तक दो इनामी आरोपियों सहित कुल 5 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। कंचनपुर थाना प्रभारी देवेंद्र कुमार शर्मा ने बताया कि थाना इलाके के गांव अब्दुलपुर में गत 29 अप्रैल को भोला व भूदेव ने बादशाह चौहान और संदीप की गैंग के साथ मिलकर गांव के ही रामेश्वर जाटव की लाठी डंडा और सरियों से पिटाई की थी।
जिसमें वह गंभीर रूप से घायल हो गया था। जिसके बाद घायल रामेश्वर को उपचार के लिए जिला अस्पताल धौलपुर में भर्ती करवाया गया था, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई थी। इसके बाद परिजनों द्वारा दी गई तहरीर के बाद आरोपियों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज करते हुए आरोपियों की तलाश शुरू कर दी। मामले की गंभीरता के चलते तभी से पुलिस की अलग अलग टीम आरोपियों की तलाश में दबिश दे रही है। इस कड़ी में आज कंचनपुर पुलिस को दो मुख्य आरोपी भोला उर्फ नरेंद्र पुत्र गोकुल सिंह और भूदेव पुत्र गोकुल सिंह ठाकुर के मध्य प्रदेश के मुरैना जिले के डहरा मोड़ के पास छिपे होने की सूचना मिली, जिस पर कंचनपुर थाना प्रभारी देवेंद्र कुमार शर्मा के नेतृत्व में पुलिस ने बताया कि ठिकाने पर दबिश दी, जहां से पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार आरोपियों से पुलिस अन्य फरार आरोपियों के बारे में पूछताछ कर रही है।
में आज थाना स्तर की टीम ने श्रीमान जिला पुलिस अधीक्षक महोदय के दिशा निर्देशन में वांछित मुलजिम पूरा भोला उर्फ नरेंद्र पुत्र श्री गोकुल सिंह जाति ठाकुर निवासी अब्दलपुर और भूदेव पुत्र गोकुल सिंह जाति ठाकुर निवासी अब्दलपुर जो प्रकरण में वांछित चल रहे थे, उनको आज मुरैना से गिरफ्तार करने में थाना कंचनपुर पुलिस टीम ने सफलता अर्जित की है।
ससुरालियों की प्रताड़ना से तंग आकर महिला ने लगाई फांसी। रजोरा गांव धौलपुर की है घटना। धौलपुर शहर के सदर थाना इलाके रजोरा गांव में बीती शुक्रवार शनिवार की रात को एक विवाहिता ने फांसी के फंदे पर लटक कर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई, जिसने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल धौलपुर की मोर्चरी में रखवाया। साथ ही घटना की जानकारी मृतका के पीहर पक्ष को भी दी गई। सूचना के बाद मौके पर पहुंचे पीहर पक्ष ने ससुराल जनों पर दहेज के लिए प्रताड़ित करने और विवाहिता से मारपीट करने की आरोप लगाए हैं। पीहर पक्ष का आरोप है कि ससुराल जनों की प्रताड़ना से तंग आकर उसने फांसी लगाई है। डीएसपी महिला सेल मनोज शर्मा ने बताया कि मृतिका कल्पना पुत्री मोहन सिंह निवासी मरहौली कंचनपुर की शादी 4 वर्ष पूर्व रजोरा निवासी अशोक से हुई थी। परिजनों का आरोप है कि ससुराली जन विवाहिता को दहेज के लिए तंग करते थे। इसके अलावा उसकी मारपीट भी किया करते थे। 4 दिन पूर्व भी कल्पना के साथ मारपीट की गई थी, जिसके बाद वह अपने पीहर चली गई थी, जिसे समझा बुझाकर कल शुक्रवार को ससुराल लाया गया था। पीहर पक्ष का आरोप है कि ससुराल जनों के प्रताड़ित करने से तंग आकर कल्पना ने अपनी जीवन लीला समाप्त की है। परिजनों द्वारा दी गई तहरीर के आधार पर महिला थाना पुलिस धौलपुर ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। वहीं पुलिस ने मृतका के शव का पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सौंप दिया है।
मोहन सिंह जी ने एक रिपोर्ट दर्ज कराई है। उनके पुत्र की शादी 4 साल पहले अशोक के साथ, जो थाना सदर इलाके में पड़ता है, हुई थी। पति के द्वारा उसके साथ मारपीट की जाती थी। 1.5 साल का एक बच्चा भी है। अभी 3-4 दिन पहले वो उसकी पिटाई वगैरह की थी तो वो गाँव चली गई थी। वहाँ से कुछ मौजूद उसको लेकर के आए थे। इस गारंटी के साथ उसके साथ कोई अपराध होगा नहीं। कल उसके द्वारा जो है सुसाइड करने जानकारी में आया है, जिसकी रिपोर्ट पेश की है, इसमें कार्रवाई की जा रही है।
फर्स्ट ट्रैक की खबर का हुआ असर, मरेना में निगम ने बदला टूटा विद्युत पोल। धौलपुर जिले की जनता के लोकप्रिय चैनल फर्स्ट ट्रैक ने मरेना से गंभीर हादसे को न्योता देते एक विद्युत पोल की खबर को शुक्रवार शाम के न्यूज बुलेटिन में प्रमुखता से प्रसारित किया था, जिसका असर शनिवार सुबह ही देखने को मिला। खबर के चलते ही विद्युत विभाग के अधिकारी हरकत में आ गए और आज टूटे हुए विद्युत पोल को बदल दिया गया, जिससे खतरे की आशंका भी टल गई है। पोल को बदल जाने पर स्थानीय लोगों ने फर्स्ट ट्रैक और विद्युत विभाग का आभार व्यक्त किया है।
गर्मियों के कपड़ों का स्पेशल और नया कलेक्शन खरीदिए ऑफर में। ब्लैकबेरी, एनएल सोली, पीटर इंग्लैंड, प्यूमा आदि ब्रांडेड कंपनियों की टी शर्ट, जीन्स, शर्ट आदि उचित दाम पर उपलब्ध हैं। अलग अलग कंपनियों के कपड़ों पर अलग अलग प्रतिशत में छूट ऑफर। इसके अलावा बच्चों के कपड़े, frock, knicker, T shirt, party wear कपड़े भी उचित रेट पर मिलते हैं। एक बार जरूर पधारें। डी स्क्वायर शोरूम, विक्की बाबू की कोठी के सामने, पुलिस चौकी के बगल में, कोठी धौलपुर।
The right platform for your child, AVM Convent School.
आपके बच्चों के उज्जवल भविष्य व सर्वांगीण विकास के लिए सुनहरी चाबी है, जो आपके बच्चों के लिए सफलता के द्वार खोलती है। सभी सुविधाओं से परिपूर्ण।
AVM convent school, जहां online class, offline class, computer lab, bio lab, chemistry lab, games, बच्चों को लाने ले जाने की सुविधा। Affiliated to CBSE New Delhi. जी हां, हर बात में बेहतर आपका अपना school AVM convent school, Ghantaghar road, Dholpur, Rajasthan. Admission open, nursery से कक्षा 12 तक।
संत पागलदास जी महाराज बने मचकुंड धाम विकास समिति धौलपुर के संरक्षक। श्री रणछोड़ मचकुंड धाम विकास समिति धौलपुर द्वारा आज शनिवार को शंकर आश्रम मचकुंड रोड पर एक बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में सर्वसहमति से श्री पागलदास महाराज जी को समिति संरक्षक पद पर मनोनीत किया गया।
मनोनयन की घोषणा करते हुए समिति संयोजक मुकेश शर्मा ने बताया कि महाराज जी की मनोनयन से निश्चित ही हम सबको व समिति को नई दिशा और दशा मिलेगी। महाराज जी के आशीर्वाद और दिशा निर्देशन से हम अपने कार्य को प्रगति पथ पर ले जाएंगे और समिति अपने उद्देश्यों को पूरा करेगी। एडवोकेट प्रमोद शर्मा ने कहा कि 14 अगस्त को एक शाम शहीदों के नाम कार्यक्रम का आयोजन उस समय कोरोना महामारी की स्थिति और शासन प्रशासन की गाइडलाइंस को देखकर किया जाएगा। समिति द्वारा पूर्व में एक प्रतियोगिता सेल्फी विद मचकुंड धाम आयोजित की थी, जिसके विजेताओं को सम्मानित करना अभी बाकी है। 14 अगस्त को ही उन सभी विजेताओं को भी पुरस्कृत कर सम्मानित किया जाएगा। इस मौके पर रामकिशोर लवानिया, महेश राजावत, ब्रजमोहन दीक्षित, लोकेश राजपूत, राम शर्मा, प्रमोद पचौरी, विराट ठाकुर आदि उपस्थित रहे।
भारत विकास परिषद धौलपुर ने जिला अस्पताल में रक्तदान कर मनाया स्थापना दिवस। भारत विकास परिषद धौलपुर द्वारा आज शनिवार को अपना स्थापना दिवस जिला अस्पताल धौलपुर में रक्तदान शिविर का आयोजन कर मनाया, जिसमें 11 लोगों ने रक्तदान किया। इस अवसर पर शाखा के अध्यक्ष जयंत मोदी ने कहा कि सभी लोगों को स्वयं आगे आकर रक्तदान करना चाहिए, जिससे अधिक से अधिक लोगों की जान बचाई जा सके। शिविर में परिषद के महिला पुरुष सदस्यों द्वारा रक्तदान किया गया। परिषद के प्रांतीय संकल्प प्रभारी राजीव झा ने अपना उदाहरण देते हुए कहा कि रक्तदान करने से कोई कमजोरी नहीं आती है, बल्कि स्फूर्ति बनी रहती है। उन्होंने स्वयं अब तक 87 बार रक्तदान किया है और वह आगे भी इस क्रम को जारी रखे हुए हैं। इस अवसर पर जिला समन्वयक जितेंद्र शर्मा, प्रणब मुखर्जी, विजय राणा, डॉक्टर दिनेश कुमार बंसल, डॉक्टर रामलखन गोयल, हेमेंद्र मंगल, के के बंसल, जया मोदी, पद्मा झा सहित अन्य गणमान्य नागरिक भी मौजूद रहे। कोर्ट कैंपस धौलपुर सहित जिले भर में हुआ राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन। 736 लंबित मामलों का हुआ निस्तारण। जिला न्यायाधीश ने वर्चुअल माध्यम से की मॉनिटरिंग। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण व जिला एवं सेशन न्यायाधीश धौलपुर रीटा तेजपाल के निर्देश में आज शनिवार को धौलपुर जिले में कोविड-19 गाइडलाइन की पालना करते हुए एवं आमजन को शीघ्र व सुलभ न्याय दिलाए जाने के उद्देश्य से कोर्ट कैंपस धौलपुर सहित जिले भर में राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया गया, जिसके बार के सभी अधिवक्तागण द्वारा समुचित सहयोग प्रदान किया गया। राष्ट्रीय लोक अदालत के माध्यम से प्रकरणों के निस्तारण के लिए मुख्यालय धौलपुर पर 5 एवं तालुका मुख्यालय बाड़ी पर 3 एवं तालुका राजाखेड़ा स्तर पर 1 बेंच का गठन किया गया, जिसमें धौलपुर जिले में प्री लिटिगेशन के 2240 मामले एवं विभिन्न न्यायालयों में लंबित 2042 प्रकरणों को चिन्हित किया गया, जिसमें से प्री लिटिगेशन के कुल 140 मामलों का निस्तारण कर कुल 1,47,69,500 राशि का अवार्ड पारित किया गया। इसके अलावा विभिन्न न्यायालयों में लंबित दंडिक समनीय के 418 मामले, NI act के 7, धन वसूली के 4, मोटर दुर्घटना दावा के 34, बिजल एवं पानी बिल से संबंधित 4, पारिवारिक मामले 31, अदर सिविल मामले 92, इस प्रकार कुल 590 लंबित मामले निस्तारित किया गया। साथ ही 2,53,79,500 राशि का अवार्ड पारित किया गया। इस प्रकार संपूर्ण जिले में कुल 736 लंबित एवं प्री लिटिगेशन मामले में निस्तारण कर कुल राशि 4,01,49,000 राशि का अवार्ड राष्ट्रीय लोक अदालत के माध्यम से पारित किया गया। राष्ट्रीय लोक अदालत के लिए गठित सभी 9 बेंचों की कार्रवाई की मॉनिटरिंग धौलपुर जिले में पहली बार जिला एवं सेशन न्यायाधीश धौलपुर रीटा तेजपाल द्वारा वर्चुअल माध्यम से की गई एवं आवश्यक निर्देश दिए। राष्ट्रीय लोक अदालत में पीठासीन अधिकारी अमित कुमार, सदस्य अधिवक्ता मुकेश सिकरवार, पीठासीन अधिकारी ADJ धौलपुर, सदस्य अधिवक्ता नीरज शर्मा, पीठासीन अधिकारी सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकरण मीना अवस्थी एवं सदस्य अधिवक्ता मनीष कुमार माथुर ने अपनी महती भूमिका निभाई।
सेपऊ के किसानों के लिए किसान उत्पादक संघ का किया गया गठन। लघु कृषक कृषि व्यापार संघ दिल्ली के माध्यम से वित्त पोषित किसान उत्पादक संघ का गठन किया गया है, जिसका कार्यालय आज राजौरा खुर्द गांव सेपऊ में स्थापित किया गया। धीरज दीक्षित सहरोली ने बताया कि प्रोड्यूसर कंपनी के माध्यम से किसानों की खेती संबंधित सभी वस्तु, खाद, बीज, दवा किसानों को समय पर और उचित कीमतों पर उपलब्ध करवाई जाएंगी। इस FPO से सहरोली, राजौरा खुर्द, नगलापूट, कैंथरी आदि गांव के लोगों को फायदा मिल पाएगा। समिति की कार्यभार को प्रदीप शर्मा संभालेंगे। इस मौके पर अमित शर्मा, रोहित शर्मा, प्रताप सिंह परमार, मुन्ना जाटव, बहौरी, लाल जाटव, नेमी चंद्र पाराशर और आदि लोग मौजूद रहे।
पंकज तिवारी बने पुनः NSUI धौलपुर के जिलाध्यक्ष। NSUI Rajasthan ने राष्ट्रीय अध्यक्ष नीरज कुंदन के निर्देशानुसार राजस्थान के प्रभारी गुरजोत सिंह संधू ने राजस्थान के सभी जिलों की जिला कार्यकारिणी को निरस्त करते हुए सभी जिलों में नए जिला अध्यक्षों की घोषणा की है, जिसमें धौलपुर जिले से एक बार पुनः पंकज तिवारी को NSUI जिलाध्यक्ष नियुक्त किया गया है।
एनएसयूआई जिलाध्यक्ष पंकज तिवारी ने बताया कि आला कमान ने धौलपुर जिले में मेरे द्वारा किए गए छात्र हितों में कामों से प्रभावित होकर मुझे एक बार पुनः एनएसयूआई जिला अध्यक्ष के रूप में मनोनीत किया है। इसके लिए मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष नीरज कुंदन, राजस्थान प्रभारी गुरजोत सिंह संधू का प्रदेश अध्यक्ष अभिषेक चौधरी का हार्दिक धन्यवाद ज्ञापित करता हूं और उन्हें विश्वास दिलाता हूं कि उन्होंने मुझ पर जो भरोसा किया है उस पर मैं पूर्ण रूप से खरा उतरने का प्रयास करूंगा। आपको बता दें कि पंकज तिवारी 2015 में संगठन का चुनाव लड़कर जिला महासचिव बने थे। उसके बाद 2017 में जिला अध्यक्ष पद पर चुनाव जीतकर लगातार विगत 5 वर्षों से धौलपुर जिले के जिला अध्यक्ष के रूप में काम कर रहे हैं और आज उन्हें पुनः धौलपुर जिले का जिलाध्यक्ष दोबारा नियुक्त किया गया है। जिलाध्यक्ष तिवारी के पुनः मनोनीत होने पर जिले के एनएसयूआई कार्यकर्ताओं ने हर्ष व्यक्त किया है।
गंगाबाई की बगीची में हुई बजरंग दल धौलपुर की बैठक, सेवा सप्ताह के कार्यों को लेकर हुई चर्चा। बजरंग दल धौलपुर की बैठक आज शनिवार को गंगाबाई की बगीची में हुई। बैठक में 11 जुलाई से 17 जुलाई तक चलाए जा रहे सेवा सप्ताह के निमित्त कार्यों को लेकर चर्चा की गई। जिला सह संयोजक राम शर्मा ने बताया कि सेवा सप्ताह के अंतर्गत धौलपुर के सभी प्रखंड स्तर और अलग अलग दिन मानव सेवा तथा गौ सेवा के साथ साथ पौधारोपण कर धौलपुर को ग्रीन धौलपुर, क्लीन धौलपुर की तर्ज पर कार्य किए जाएंगे। प्रखंड संयोजक चंद्र प्रताप धाकरे और ने बताया कि हम पौधारोपण प्रमुख रूप से करेंगे ही और सभी मंदिरों पर 5 पौधे लगाएंगे। नगर संयोजक नरेश प्रजापति ने बताया कि सेवा सप्ताह में सेवा के अन्य कार्य जैसे शमशान घाट की सफाई, मंदिरों की सफाई एवं चौराहा की सफाई, बस्तियों में पाठशाला चलाने का कार्यक्रम किया जाएगा। बैठक में दीपक पचौरी, शुभम श्रीवास्तव, विजेंद्र माहौर, रविंद्र, अभिषेक जग्गा, हर्ष गुधेनिया आदि कार्यकर्ता उपस्थित रहे। डीआरजी संघ बसेड़ी ने बाड़ी विधायक को सौंपा ज्ञापन। आज शनिवार को बाड़ी डीआरजी स्वच्छग्राही संघ बसेड़ी के अध्यक्ष चंद्रकांत पाराशर के नेतृत्व में बाड़ी विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा को विभिन्न मांगों को लेकर ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन में बताया गया कि काफी समय से स्वच्छ भारत मिशन में काम कर रहे हैं, लेकिन स्थायी नहीं होने के चलते वह बेरोजगार है। ज्ञापन में उन्हें नियमित करने की मांग की गई। इसके साथ ही बताया कि उन्हें सामुदायिक शौचालय की देखरेख सहित प्रत्येक पंचायत स्तर पर लगाया जाए, जिससे इस अभियान को गति मिल सके। ज्ञापन के दौरान सचिन नीरू, वंदना, राम भरत, राजू आदि मौजूद रहे।
घर से अचानक गायब हुआ व्यक्ति, परिजन परेशान।
धौलपुर शहर के कोतवाली थाना इलाके की Jawahar Nagar colony station road Dholpur से शुक्रवार शाम करीब 4 बजे एक 42 वर्षीय व्यक्ति घर से अचानक गायब हो गया है, जिससे परिजन परेशान हैं। इसे लेकर गायब हुए व्यक्ति के भाई विनय जैन पुत्र पूरनचंद जैन एडवोकेट ने कोतवाली थाने में तहरीर दी है, जिसमें बताया गया है कि उसका करीब 42 वर्षीय भाई राहुल जैन अचानक शुक्रवार शाम 4 बजे घर से गायब हो गया है, जिसकी तलाश की जाए। साथ ही उसने आमजन से अपील की है कि किसी को भी दिखाई दे तो 93 140 59 921 नंबर पर सूचना दें।
धौलपुर जिले की दिनभर की खबरें शाम को ही अपने मोबाइल पर देखने तथा जिले की बड़ी घटनाओं का तुरंत अपडेट प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब।